हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक तो मा यूट्यूब चैनल आज हम आप लोगों को एक साइस 4.3 का 14th कोशन बिताएंगे इसका हो जाएगा है इसका होल इसका फॉर्मुला क्या हो जाएगा इसका होल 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 इसका हो तो हो जाएगा 196 और यहाँ पर M square plus 1 by M square का whole square है हमें value निकाल ले M square plus 1 by M square के बिर निकाल ले है यह जो हमारे square है इसको हम right hand side ले लेते हैं तो हो जाएगा M square plus 1 by M square is equal to root 196 और यह 14 का square होता है तो root 14 into 14 is equal to क्या हो जाएगा 14 हो जाएगा यह हमारे value आगए M square plus 1 by M square की value आगए अब M square plus 1 by M square की value आगए अब यह में प्लस 1 by M कर दें और का whole square कर दें इसका formula क्या होता है M square plus 1 by M square plus 2 into 1 by sorry M into 1 by M यह में कैसे लो गया और M square plus 1 by M square की पर हमने क्या निकाली 14 काली है तो 14 कर देते हम इसे 14 plus 2 16 हो जाएगा और यहां पर यह भी M हमें M plus 1 by M की वाल निकालनी है तो आपने M plus 1 by M कर देंगे और जो रूट है इसको इसाड़ी लेते हैं जगर रूट 16 और रूट से सुनिशाओ करेंगे तो जाएगा रूट 4 into 4 is equal to 4 आजाएगा यह मारी M plus 1 by M की वाल वाल गई root 4 only 4 M plus 1 by M की वाल वाल गई अब यह में M cube plus 1 by M cube की वाल निकालनी है तो M cube plus 1 by M cube का फार्वूला क्या होता है इसका फार्वूला होता है M plus 1 by M bracket में bracket close bracket में M square plus 1 by M square minus 1 M plus 1 by M की वाल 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 गई निकाल थी 4 निकाले थी 4 input कर देते हैं 4 M square plus 1 by M square की वाल थी 14 14 minus 1 4 14 minus 1 into 13 और 13 4 is 52 यह हमारी M cube plus 1 by M की वाल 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 गई 14 question खतम हो गया 15th question है find A square plus 1 by A square A cube plus 1 by A cube and A की पावर 4 plus 1 by A की पावर 4 if A plus 1 by A equal to 3 हमें given किसकी वाल दी गई है A plus 1 by A equal to 3 दिया गया है अगर इसमें में square कर देते हैं on squaring on both side on squaring on the both side कर देंगे तुझाए का A plus 1 by A का whole square is equal to 3 का whole square A plus अब इसका formula होता है A square plus 1 by A square plus 2 into A into 1 by A यह गया है तुझाए कुब कर देंगे यह कैंसे लोगया है और 33 का हिसकार हो जागा 9 A square plus 1 by A square is equal to 9 into A such a 9 minus 2 तो जागा 7 यह हमारी A square plus 1 by A square की वालू आगई थी अगर इसी वैल्यू में क्यूब कर दें क्यूबिंग आन्द बोच साइड है जब तो जाएगा एप्लस बन बाई एक होल क्यूब इस उकॉल टु 3 का होल क्यों यह जगा A3 प्लस 1 बाइय क्यों प्लस 3 इंस 2 एंस 2 बाइय ब्रैकेट में A प्लस 1 बाइय और 3 का क्यूब जगा 27 एकेंसल हो गया A Cube Plus 1 by A Cube Plus 3 और A Plus 1 by Aき वाली क्या देगे थी थी 3 देगे हैं तो bracket में 3 is equal to 27 A Cube Plus 1 by A Cube Plus 9 हुजाएगा Equal to 27 A Cube Plus 1 by A Cube is equal to 27 ये value से चली हागी minus 9 हुजाएगा 27 हमारा से चली जाएगा 18 ही लिवा गयी ृप्लास बंग निकाल दी अगर इसे ऑगेन आहिं मैशया कर देते हैं थôm हमारी एक पावर 4 plus 1 बाइक फ्रोर की बर्वाज आएगें अगे इस्क्राइग ओन तुझा का A स्क्राइर प्रास बइस्कार का होली स्क्राइर एकॉल टू सेवन का होली स्कार तुझा की पावर फोर प्लस वन बाइक की पावर फॉर प्लस टू इन टू A square into 1 by A square A square A square cancel हो गया और 7 के स्कार हो गएगा 49 A की पाउर 4 प्लस 1 by A की पाउर 4 is equal to 49 यह टू इस्टा चलाएगा मास्ट हो जाएगा तब 49 मास्ट हो जोगा 47 यह हमारी A की पाउर 4 प्लस 1 by A की पाउर 4 की वाल्यू आ गई 16 question है if y minus 1 by y equal to 3 plus 2 root 2 then find the value of y cube minus 1 by y cube हमें value किसके की में दी गई है y minus y is equal to 3 plus 2 root 2 अगर अगर समें हम स्कारिंग कर दें on स्कारिंग थो जाएगा y minus 1 by y का whole square is equal to 3 plus 2 root 2 का whole square y minus y by equal square यानि y square minus 1 by y square minus 2 into y into 1 by y y by cancel हो गया और 3 plus 2 root का whole square यानि 3 का square plus 2 root 2 का whole square plus 2 into 3 into 2 root 2 y square minus 1 by y square minus 2 equal to जाएगा 3 का स्कारिंग यानि plus 2 root 2 का whole square यानि what was it plus 6 root 2 जाएगा अब y square plus 1 प्लस जाएगा आप प्लस y square क्योंकि फार्मूला हमा रहा होता है a minus 2 का whole square यानि a plus a square plus b square minus 2 यानि तो y square plus 1 by y square equal to जाएगा 9 plus 8 plus 12 root 2 यहाप मारी याप प्लस जाएगा plus 2 हो जाएगा तो y square plus 1 by y square क्योंकि जाएगा 98 to 98 plus 2 19 plus 12 root 2 हो जाएगा यह मारी y square plus 1 by y square की वालूँ होगी लेकिन मैं कोशिन फैंट करना है y cube minus 1 by y cube की वालूँ तो y cube minus 1 by y cube का फार्मुला होता है y minus 1 by y is equal to y square plus 1 by y square plus 1 अब y minus 1 by y की वालूँ है गीवन देगे थे 3 plus 2 root 2 3 plus 2 root 2 अब y square plus 1 by y square की वालूँ ने फैंट किया 19 plus 12 root 2 19 plus 12 root 2 plus 1 हो जाएगा अब 3 plus 2 root 2 19 19 plus 12 root 2 plus 1 19 plus 20 हो जाएगा 20 plus 12 root 2 इसको multiply कर देते हैं तो 3 अब 3 का माल्टीप्ला होई हैं तो कि जाएगा 20 60 होजाएगा और फिर 3 का मल्टीप्ला हैं तौल रूट 2 में करेंगे तो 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 जाएग्ध तो जाएगा plus 36 root 2 हो जाएगा और फिर अगेन हम 2 root 2 का multiply 20 में करेंगे तो जाएगा plus 40 root 2 हो जाएगा फिर 2 root 2 का multiply हम 12 root 2 में करेंगे तो जाएगा plus 24 into 2 हो जाएगा अब 60 plus 24 into 2 हो जाएगा 108 plus 36 root 2 plus 42 root 2 हो जाएगा 76 root 2 यह मारी वैलू आगी y3 minus 1 by y3 की